Hello everyone, welcome back to my channel और मेरे चैनल का राम है वर्षा ब्यूटी की एर दुआ करती हूँ आप सब अच्छे होंगी दोस्तो आज मैं आप से शेर करने जारे हूँ शिवागगी जोशी का ये इंस्पायड मेकप लूग जो कि मुझे भी बहुत जादा पसंद है तो शली दोस्तो देख लेते हैं और आगे बढ़ने से पहले गाईस अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं मुझे पहली बार देख रहे हैं तो स्वागत आपका मेरे चैनल पर प्लीज फ्रेंड्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजए तो यह देखे मैंने moisturizer लगा लिया है अब मैं यहाँ पर लगा रही है hoda beauty का यह primer और काफी अच्छा primer है मैंने इसे अभी एक दो बारी use किया मुझे काफी पसंद आया है इसकी खुश्बू भी बहुत ही अच्छी है और इसकी purchase link में आपको नीचे description box में दे दूँगी तो आप एक बार check जरूर कर लिजेगा आज की इस वीडियो में guys मैंने कुछ new products या use किया है तो उनका सभी का link मैं आपको दे दूँगी description box में तो यहाँ पर मैं लगा रही हूँ Swiss Beauty की foundation लगा रही हूँ और guys इस foundation को use करने से पहले apply करने से पहले अपने face को अच्छे से moisturize जरूर कर लिजेगा क्योंकि यह आपकी skin को थोड़ा सा dry बना देती है तो इसलिए आप moisturizer जरूर लगाए और oil skin वालों के लिए बहुत ही best है और हाँ आपको इसे ब्लेंड करने के लिए भी थोड़ा सा time लगेगा और आपको इसको जल्दी से ब्लेंड कर लेना है guys क्योंकि यह बहुत जल्दी dry होने लगती है तो अब मैं यहाँ पर लगा रही हूँ मेक का concealer और इसे मैं एक flat foundation brush की help से ब्लेंड कर लूँगी नेक्स मैं आपर लगा रही हूँ Maybelline Super Fresh Compact Powder और इसकी help से मैं अपनी foundation को और concealer को अच्छे से से सेट कर लूँगी नेक्स में आपर अपनी eyebrows को fill कर रही हूँ और हम हिलेरी रहूडा की इस eyeshadow palette से transition color लूँगी और इसे अपनी crease line पर place करते हुए अच्छे से blend कर लूँगी इस blending brush की help से और नायरा का job look है आप देख सकते हैं बहुत ही simple है बहुत ही सुंदर लग रही है वही simple से look में भी बहुत ही गुपसुरत लग रही है बहुत ज़्यादा heavy makeup नहीं किया हुआ है उन्होंने इस look में आप देख सकते हैं next मैं same palette से dark pink color का shade लूँगी और इसे इस तरीके से पूरी eyelid पर लगा लूँगी और इसे थोड़ा सा blend कर लूँगी बहुत जाता blend नहीं करना है अपने इसे तरीके से मैं लगा लूँगी next मैं same palette से ले रही हूँ light pink color का shade और इसे मैं fingertip की help से लगा लूँगी अपने eyelid पर उसी same eye shadow पर और इस तरीके से मैं से थोड़ा सा blend कर लूँगी small flat brush की help से next मैं आप लगा रही हूँगी हूँ ADS का eyeliner और ये भी guys मैंने भी कुछ दिन पहले ही purchase की है अगर इसका review आप देखना चाहते हैं तो मुझे comment करके जरूँ बताएगा इसका review में बहुत जल्द आप से शेयर करूँगी इसकी tip मुझे बहुत ही अच्छी लगी है इसकी help से आप winged eyeliner बहुत अच्छी से draw कर सकते हैं next मैं यहाँ पर लगा रही हूँ Maybelline की काजल अब मैं यहाँ पर लगा रही हूँ Maybelline का mascara आप चाहें तो fallsies लगा सकते हैं नहीं तो आप skip भी कर सकते हैं अब मैं अपने face को contour कर रही हूँ यहाँ बर दा जैकली निल palette से dark brown color के shade से इस contour brush के help से मैं अपने face को contour कर रही हूँ और मैं यहाँ पर लगा रही हूँ swiss beauty के blush palette से यह blush और यह dark pink color का blush लगा रही हूँ मैं यहाँ पर next पर same palette से अपना highlighter भी लगा लूँगी और मैं यहाँ पर लगा रही हूँ L18 की lipstick और यह bright pink सा shade है पता नहीं आपको camera में क्यों change नजर आ रहा है आपको हो सकता है camera में यह dark pink नजर आए और guys यह है मेरा final look आशा करती हूँ आपको पसंद आया होगा और पसंद आए तो please guys मेरी इस video को like share करना ना बोले comment करके जरूर बताएगा कि आपको मेरा यह make up look कैसा लगा आप मुझे follow कर सकते हैं facebook और instagram पे और हाँ दोस्तों मैंने अपने चैनल पर बहुत सारे skin care, hair care, DIY, face pack, facials, product review, healthy tips चेयर के हूए है तो please guys मेरी वीडियो की playlist को एक पर जरूर चेक कर लीजेगा I'm sure आपके लिए helpful होगी और हाँ दोस्तों आप पूछ रहे थे कि under arms पे मैंने वीडियो बनाई है या नहीं तो हाँ मैंने under arms पर भी वीडियो बनाई हूँ है इस topic पर already तो please guys मेरी इस वीडियो की playlist को जरूर चेक कर लीजेगा I'm sure आपके लिए helpful होगी so guys मैं मिलती हूँ नेक्स वीडियो में तब तक के लिए bye bye take care love you all